हेलो दोस्तों, आज Barbeque Nation के आईपीओ की लिस्टिंग है। दोस्तों नौ बजे मार्केट खुलता है और दस बजे इसकी लिस्टिंग हो जाएगी। दोस्तों अभी से इसके बाय और सेल के ऑर्डर लगना शुरू हो गए हैं, इसलिए इसका अपर सर्किट और लोअर सर्किट लग चुका है। ये देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं इसका जो अपर सर्किट लगा है आठ सौ पचहत्तर रुपये का, लगभग अगर आठ सौ पचहत्तर रुपये पे खुलता है तो लगभग ग्यारह हज़ार रुपये के आसपास हमें Profit होने वाला है। एक लॉट पर तीस शेयर का लॉट है, पाँच सौ रुपये में हमें अलॉट होगा अगर आठ सौ पचहत्तर पर खुलता है तो। और दोस्तों तीन सौ पचहत्तर पर खुलता है, मतलब लोअर सर्किट पर खुलता है तो लगभग सैंतीस सौ पचास रुपये का नुकसान होने की हमें उम्मीद है। तो दोस्तों कितना Profit होगा, कितना नुकसान होगा, ये कितने पे खुलेगा, इसका ओपन प्राइस क्या होगा, वो सारा कुछ इस वीडियो के अंदर जानेंगे। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें। और दोस्तों हमारे Telegram चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। और दोस्तों आप फ्री में डीमेट अकाउंट बनाना चाहते हैं Angel Broking पर, तो उसकी भी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। तो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं बाय और सेल के ऑर्डर लग चुके हैं, पर अभी नहीं दिखा रहा है क्योंकि नौ बजते ही इसके बाय और सेल के ऑर्डर दिखाना शुरू कर देंगे। ये ब्लू लाइन है बायर्स की है, रेड लाइन है वो सेलर्स की है। तो अभी जो इसका अपर सर्किट लगा है आठ सौ पचहत्तर का और लोअर सर्किट लगा है तीन सौ पचहत्तर का, मतलब हाईएस्ट है ये आठ सौ पचहत्तर पर जा सकता है अभी के हिसाब से, और लोएस्ट जा सकता है तीन सौ पचहत्तर पर। दोस्तों फिर बार में नौ बज के सात मिनट के बाद और पता चल जाएगा इसकी ओपनिंग प्राइस क्या आएगी, तो वो सब पता चल जाएगा। और जैसे उसका अपर सर्किट और लोअर सर्किट भी बाद में बदलेगा। तो दोस्तों ये नौ ना तो आठ सौ पचहत्तर पर खुलेगा ना तो तीन सौ पचहत्तर पर, उसके कहीं बीच में ये खुलेगा। और दोस्तों अभी इस पर लिस्टिंग गेंस होने की उम्मीद थोड़ा कम दिख रही है। और दोस्तों किन किन लोगों के अलॉट हुआ है ये Barbeque Nation का आईपीओ, मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। और आप लोग क्या क्या स्ट्रेटजी अपनाने वाले हैं, ये इसको होल्ड करेंगे या इसको सीधा सेल करेंगे। दोस्तों अगर मैं मेरी बात माने तो ये तीन साल बाद लगभग थोड़ा Profit देने की उम्मीद है, क्योंकि अभी ये कंपनी घाटे में है तो लॉन्ग टर्म के लिए तो अभी अच्छी नहीं है। तीन साल बाद लगभग अगर आप डिस्काउंट के साथ खुलता है तो फिर आप थोड़ा ख़रीद कर रख सकते हैं। और अभी तीन साल बाद ये थोड़ा ले गेंस देने की उम्मीद है, क्योंकि अभी तक ये कंपनी घाटे में है तो दो तीन साल बाद ये थोड़ा कंपनी Profit में आएगी, उसके बाद ये मैं Profit देने की इससे उम्मीद है। कंपनी बहुत ही अच्छी है, इसकी रेस्टोरेंट बहुत अच्छा है, बट दोस्तों कंपनी के फाइनेंशियल अभी अच्छे नहीं है, इस कारण ये अभी होल्ड करने जैसा नहीं है। और दोस्तों अगर जिन जिन लोगों ने नहीं लिया और फिर भी होल्ड करना चाहते हैं तो अभी ये खुले और थोड़ा नीचे गिरे उसके बाद आप इसको ले सकते हैं, इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं। और दोस्तों अगर अभी आप चाहें तो लगभग आज मुझे लगता है अगर डिस्काउंट के साथ खुलेगा उसके बाद ये एक बार मुझे लगता है पाँच सौ तक वापस आएगा, मतलब अपनी जो एक्चुअल प्राइस है उस पर वापस ही आ सकता है, तब आप इसको सेल कर सकते हैं। इससे आपको घाटा नहीं होगा और आपका जो ये शेयर है वो इन्वेस्टेड अमाउंट है वो भी निकल जाएगा।
और उसके बाद अगर वापस आप ख़रीदना चाहते हैं तो अब ये वापस थोड़ा मुझे लगता है नीचे जाएगा, डिप मारेगा, तब आप वापस इसको ख़रीद सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। उससे आपका इन्वेस्टेड अमाउंट पंद्रह हज़ार रुपये है वो भी बाहर निकल जाएगा और आपको अगर होल्ड करना है तो वो भी आपके पास रह जाएंगे। और दोस्तों आप लोग क्या क्या स्ट्रेटजी अपनाने वाले हैं, इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करेंगे या आप लिस्टिंग गेंस होते ही सीधा निकाल देंगे? दोस्तों लिस्टिंग गेंस इसमें होना थोड़ा कम उम्मीद है क्योंकि लिस्ट मतलब डिस्काउंट के साथ मतलब लॉस के साथ खुल सकता है। बाकी दोस्तों मार्केट के ऊपर है कि सेलर्स कितने हैं, बायर्स कितने हैं, उस हिसाब से पता चलेगा कि ये, ये डिस्काउंट के साथ खुलेगा या लिस्टिंग गेंस होगा। पर अभी के जो हाल है उस हिसाब से लग रहा है दोस्तों ये थोड़ा लॉस दे सकता है। पर दोस्तों लॉस के साथ खुलेगा, उसके बाद वापस ये एक बार 500 के आसपास आएगा जो इसकी एक्चुअल प्राइस है जिसमें हमें अलॉट हुआ है, तब आप इसे निकाल सकते हैं। मेरी तो राय ये रहेगी दोस्तों, आप लोगों की क्या राय है, आप लोग क्या स्ट्रेटेजी अपनाने वाले हैं, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और दोस्तों 10 बजे आप इसको सेल बाय कर सकते हैं। लगभग 9 बजे मार्केट खुलेगा, 10 बजे कोई भी आईपीओ की लिस्टिंग होती है, लगभग 10 बजे हम उसको सेल और बाय कर सकते हैं। और दोस्तों फ्री में अगर डीमैट अकाउंट बनाना है Angel Broking पर तो उसकी मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप हमारी टीम पूरी रहेगी आपको हेल्प करने के लिए। और दोस्तों Telegram चैनल की लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। और दोस्तों हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसे और भी वीडियोस आपको मिलते रहेंगे। और बेल आइकन पर दबा दें तो सीधा नोटिफिकेशन आ जाएगा आपके पास। और दोस्तों कोई भी सवाल हो तो मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताएं।